Hello everyone, welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, Bihar SSC CGL का फॉर्म आ चुका है, तो इस वीडियो में हम जानेंगे bihar SSC CGL form भरने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना पड़ेगा और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है जो आपको प्रिपेयर करके रखना है। जब इसका फॉर्म फिलअप स्टार्ट होगा तो वो डॉक्यूमेंट की डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करने हैं। तो जो भी फॉर्म भर रहे हैं bihar cgl का, इस फॉर्म को भरने से पहले इस वीडियो को ज़रूर देखना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना ताकि फॉर्म भरते टाइम आप कोई मिस्टेक ना करो। सो गाइस, कैंडिडेट के बार बार क्वेश्चन आते रहते हैं कि सर कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट हमें अपलोड करना पड़ेगा bihar cgl form भरते टाइम। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहली बात कि आपको अभी कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है, आपको सिर्फ अपना डिटेल फिल करना है। जो भी आप यहां पर पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए जो भी क्वालिफिकेशन मांगी गई है उसका डिटेल फिल करना है, ठीक है, और कुछ भी आपको अभी फिल नहीं करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं क्या क्या डिटेल फिल करना है। तो देखो, जो भी यहाँ पर फॉर्म भर रहे हैं उनको टेंथ का अपना परसेंटेज वहाँ पर फिल करना पड़ेगा, ठीक है, टेंथ का मार्क्स और परसेंटेज आपको फिल करना पड़ेगा। इसकी कोई भी डॉक्यूमेंट आपको अभी अपलोड ऑनलाइन नहीं करनी है, ठीक है। नेक्स्ट आपका ट्वेल्थ का परसेंटेज मांगा जाएगा, ठीक है। ट्वेल्थ का यहाँ पर अगर आप ग्रेजुएशन पे फिल कर रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है कि ट्वेल्थ का भी परसेंटेज आपसे मांगा जा सकता है, ठीक है। तो ट्वेल्थ का परसेंटेज और मार्क्स आपसे यहाँ पर मांगा जाएगा, ग्रेजुएशन का परसेंटेज और मार्क्स यहाँ पर मांगा जाएगा, ठीक है। कोई भी डॉक्यूमेंट या आपके जो मार्कशीट वगैरह है उसको अभी अपलोड करने के लिए तो नहीं बोला गया है। और जिन कैंडिडेट के पास मार्कशीट नहीं है, ठीक है, उनको अपना अभी मार्कशीट निकालने का उनके पास एक टाइम है, वो निकाल सकते हैं। और अगर हम बात करें कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कास्ट सर्टिफिकेट आपको अपलोड अभी करना है या नहीं करना है। अभी आपको अपना कैटेगरी फिल कर देना है, ठीक है। वहाँ पर सिर्फ कैटेगरी पूछा जाएगा, उस कैटेगरी का कास्ट सर्टिफिकेट आपको अभी बल-, बनवा लेना है, ठीक है। और कब का होना चाहिए कास्ट सर्टिफिकेट, तो जो आपका लास्ट डेट है cgl का फॉर्म भरने का, bihar cgl का, उसी टाइम तक का आपका कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद का होगा तो मे बी ये वैलिड नहीं हो सकता, ये चीज़ आप ध्यान में रखना। तो लास्ट डेट तक आप अपने सारे डॉक्यूमेंट तैयार कर लेना। अगर हम बात करें कास्ट सर्टिफिकेट में, तो इसमें काफ़ी सारे कैटेगरी है, जैसे कि आपको पता है बिहार में, अ, ई बी सी भी होता है, ठीक है, ई बी सी भी है आपका यहाँ पे, ठीक है, ई बी सी भी होगा आपका यहाँ पे, बी सी भी होगा, एस सी भी होगा, एस टी भी होगा, और आपका यहाँ पर यू आर कैटेगरी भी है इसमें, ठीक है, तो बी सी भी होगा। इस सारे चीज़ को आप ध्यान में रखना कि अगर आप मान लो कि किसी ऐसे कैटेगरी से बिलोंग करते हो जहाँ पर आपको रिजर्वेशन मिल रही है, तो ऐसे केस में आपको सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा। जैसे कि आप, अ, बी सी से भर रहे हो तो कास्ट सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड होगा। अगर आप जनरल से भर रहे हो तो कोई भी कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर रिक्वायर्ड नहीं होगा, यू आर वाले के लिए कोई रिजर्वेशन नहीं है, तो अगर आप जनरल से भरोगे तो कोई भी यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट आपका रिक्वायर्ड नहीं होगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जिसकी डिटेल आपको फिल करना है bihar SSC CGL form भरते टाइम। और अगर आपके पास अभी डॉक्यूमेंट नहीं है या मार्कशीट आपने अभी नहीं निकाला है तो आपको परसेंटेज पता है, अपना मार्क्स पता है, तो भर के आप यहाँ पर इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना ये एक बहुत ही अच्छी बात है। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके पास उनके डॉक्यूमेंट अभी नहीं है, ठीक है।
तो ये चीज़ ध्यान में रखना, आप फॉर्म भर सकते हो, कोई भी आपको दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों में, जो भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे बहुत सारे वीडियोज़ के लिए गाइस। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.